कहानी शुरू होती है रामसिया त्रिपाठी, इटावा, उत्तर प्रदेश में एक जगह। यहाँ पर एक कॉलेज था, उसमें ये लेक्चरार थे। डिग्री कॉलेज, उसमें बच्चों को पढ़ाने का काम करते थे। 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को इनके घर में एक बच्ची का जन्म होता है, जिसका नाम रखा जाता है Shiva Tripathi. Shiva Tripathi इनकी पहली बेटी उमा त्रिपाठी थी, उसके बाद ये बच्ची पैदा हुई थी, दूसरी बेटी। इसके बाद इनके दो लड़के और पैदा हुए। घर का जो माहौल था वो ठीक ठाक, पैसे में भी बहुत ज़्यादा पैसा तो नहीं, लेकिन ठीक ठाक। ये बच्ची धीरे धीरे बड़ी होने लगी। घर के लोग, माता पिता, बड़ी बहन, दोनों भाई इसे बहुत प्यार करते। घर में पढ़ाई लिखाई का माहौल, और ये बच्ची पढ़ने में अपना मन भी लगाती थी, तो ये पढ़ती चली जा रही थी। अपना ज़्यादातर समय ये पढ़ाई लिखाई में ही बिताती थी। जैसे जैसे बड़ी होती गई, इसने हाई स्कूल किया, इंटरमीडिएट, उसके बाद होम साइंस से बीए ग्रेजुएशन किया। साढ़े उन्नीस साल की उम्र थी जब Shiva Tripathi की शादी दिबियापुर में रहने वाले एक शख्स छेदीलाल से हो जाती है। शादी के बाद ये अपने ससुराल चली गई। ससुराल का माहौल ठीक ठाक, सास और ननद ससुर सबसे बातचीत ठीक ठाक, जैसा शुरुआती दौर में होता है, कोई दिक्कत नहीं, हंसी खुशी का माहौल। लेकिन फिर जैसे जैसे महीने बीते और जैसे जैसे साल बीते, चीज़ें बदलना शुरू हो गई थी। Shiva Tripathi और इनकी सास और ननद के बीच में पहले थोड़ी बहुत नोक झोंक से बात शुरू हुई, उसके बाद ये तकरार आगे बढ़ी, कहा सुनी, और कुछ सालों में ये छोटी लड़ाई झगड़े की जो बातें थी ये एक गंभीर मोड़ ले लेती हैं। वक्त बीतता जा रहा था। ससुराल में Shiva Tripathi की ज़्यादा बन नहीं रहा था, लेकिन फिर भी ज़िंदगी रुकती नहीं है, ज़िंदगी आगे बढ़ती रहती है। कई साल बीत गए। इन सालों में Shiva Tripathi को दो बच्चे पैदा हुए। इनके नाम थे रिंकू और टिंकू। तो ये अपने ससुराल के जो काम थे उनको करती थी, और ये अपने मायके को चिट्ठी भी लिखा करती थी अपने पिता को। उन चिट्ठियों में ये लिखती कि इसे अपने पिता की और भाइयों की याद आती है, माँ की भी याद आती है, मिलने आना चाहती है लेकिन आ नहीं सकती क्योंकि काम ज़्यादा रहता है, समय नहीं मिलता है। <clears throat> जो भाई थे छोटे, उनकी पढ़ाई के बारे में पूछती कि उनकी पढ़ाई के क्या हाल चाल हैं। जितनी भी चिट्ठियाँ लिखती है उन सारी चिट्ठियों में ये अपने भाइयों की पढ़ाई के बारे में ज़रूर पूछती, और ये ससुराल में रहकर अपनी भी पढ़ाई कर रही थी।
तो चीज़ें आगे बढ़ती चली जा रही थी। अब ससुराल में जो इनकी सास थी और ननद और शिवा त्रिपाठी के बीच जो कहा सुनी का कारण था, वो कारण ये था कि शिवा त्रिपाठी एक कस्बे में पैदा हुई, वहीं पर पली बढ़ी और दिबियापुर एक ग्रामीण इलाका, इनकी सास और ननद जहाँ रहा रहा करती थी इनकी ससुराल। ये शिवा त्रिपाठी पढ़ी लिखी थी ठीक ठाक, इनकी जो सास और ननद थी वो बहुत कम ही पढ़ी लिखी थी, या शायद हो सकता है कि बिल्कुल भी पढ़ी लिखी ना रही हो। तो इनकी सास और ननद को लगता था कि शिवा त्रिपाठी उनके तौर तरीकों में फिट नहीं हो पा रही है, उनके जो रीति रिवाज हैं उनको ठीक से नहीं निभा रही है, जैसे एक लड़की को शादी के बाद रहना चाहिए वैसे रहती नहीं है। ये थोड़ा मॉडर्न है और ये कस्बे की तरह रहती है जैसे कस्बे के लोग रहते हैं, जबकि गांव का माहौल है तो गांव के माहौल में इसको रहना चाहिए। तो ये उनकी सोच थी। अब इसमें दहेज का भी मामला था। इनके जो ससुराल वाले थे तो उनका मानना था कि दहेज भी जितना मिलना चाहिए था उतना दहेज नहीं मिला। जब वो चिट्ठी लिखते इनके ससुराल वालों को तो उसमें वो कहते भी इसी तरह से, साफ बात नहीं कहते लेकिन घुरा घुमा फिरा कर उनके कहने का मतलब यही होता था। तो ससुराल वाले दहेज को लेकर भी ताना देते रहते। फिर एक दिन की बात है, 1985 साल आ चुका था। 1985 की सर्दियों की बात थी जब इसने शिवा त्रिपाठी ने एक चिट्ठी लिखी अपने पिता को, और चिट्ठी में जो बात लिखी हुई थी उसको पढ़कर इनके पिता को काफ़ी अजीब लगा और थोड़ी घबराहट भी हुई। चिट्ठी में जो बात लिखी थी शिवा त्रिपाठी ने, तो इसको एक रात सपना आया था। सपना ऐसा था कि इसने देखा कि इसके जो दो बच्चे हैं रिंकू और टिंकू, वो इसे पहचान नहीं रहे हैं। इसके जो मायके के लोग हैं, इसके पिता रामसिया त्रिपाठी और इसके दोनों भाई, वो भी इसे नहीं पहचान रहे हैं। ऐसे देख रहे हैं जैसे कोई अजनबी हो। ये उनको बता भी रही है कि ये मैं हूँ शिवा, लेकिन फिर भी वो लोग नज़रअंदाज कर रहे हैं। एक बहुत ही बेरुखी भरी नज़र उनकी थी, तो ये उनको समझाने लगी। फिर जब वो नहीं समझ में आया, जब वो नहीं माने, तो ज़ोर ज़ोर से समझाने लगी। और फिर एक बार इसने बहुत ज़ोर से कहा, ज़ोर से जब चीखी तो इसकी अचानक नींद खुल गई। जब नींद खुली तो इसने पाया कि अपने बिस्तर पर है, अपने घर में।
इसने देखा कि ये सपना था, लेकिन ये सपना जो था फिर धीरे धीरे आए दिन इसको ये सपना आने लगा। तीन चार दिन छोड़कर ये सपना आता ही रहता था और ये एक जैसा ही सपना आता था कि कोई भी इसे पहचान नहीं रहा है और ये सबको बता भी रही है, लेकिन कोई न, अजनबियों की तरह सभी लोग इसे देख रहे हैं। तो जब कई रातों में ये सपना आया तो ये धीरे धीरे परेशान होने लगी, काफ़ी डरी भी रहने लगी। रात में जब सपना आता तो ये चीखते हुए जग जाती, उसके बाद इसे नींद नहीं आती। तो दिन में भी ये डरी डरी रहती। <clears throat> इसके बारे में इसने चिट्ठी में लिखकर एक बताया था अपने पिता को। तो ये भी एक परेशानी की वजह, और दूसरी परेशानी की वजह कि घर का जो लड़ाई झगड़ा था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा था। सर्दियों से फिर गर्मियाँ आ गई उन्नीस सौ पचासी की, और एक दिन इसके एक रिश्तेदार Shiva Tripathi के मिलने आए। जब वो मिलने आए तो उन्होंने देखा कि Shiva Tripathi काफ़ी ज़्यादा परेशान है। जब वो पास में आए, पूछा, बातचीत करने लगे तो अचानक रोने लगी। रोने लगी तो उन्होंने पूछा कि क्या बात है बताओ। तो Shiva Tripathi ने बताया कि ससुराल वालों ने इसे मारा है और ये काफ़ी ज़्यादा रोती जा रही थी। तो अब जो रिश्तेदार थे उनको भी सुनकर बुरा लगा, लेकिन वो क्या कर सकते थे। उन्होंने समझाने की कोशिश की कि चलो ठीक है, आगे चलकर सब सही हो जाएगा, चीज़ें ठीक हो जाती हैं। तो जैसा वो समझा रहे थे, जैसा उनकी समझ में आ रहा था वो समझाते चले जा रहे थे, लेकिन Shiva Tripathi के ऊपर ज़्यादा असर नहीं पड़ रहा था, क्योंकि Shiva Tripathi भी समझ रही थी कि जब इतने सालों से ये होता आ रहा है तो ये कैसे ठीक होगा, ये सब बातें हैं। खैर, रिश्तेदार और ज़्यादा कुछ कर भी नहीं सकते थे। उन्होंने किसी तरह काफ़ी देर लगी, लेकिन समझा बुझाकर चुप कराया। उसके बाद वो चले गए। इसके बाद जो होने वाला था उनको ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं था कि आगे क्या होगा। और अब जो लड़ाई झगड़ा होता था वो एक बहुत ही घातक मोड़ ले चुका था। अगली सुबह ये रिश्तेदार अपने घर पर थे, सुबह के काम कर रहे थे। अचानक एक आदमी भागता बदहवासी में इनके घर पहुंचा। उसने बताया कि Shiva ने खुदकुशी कर ली है और उसकी लाश रेलवे लाइन की पटरियों पर मिली है। <clears throat> अब जैसे इन्होंने ये चीज़ सुनी, ये खुद बहुत बदहवास आनन फानन में वहाँ से निकले, पहुँचे। जब वहाँ पर पहुँचे तो इन्होंने जैसा बताया था ठीक वैसी ही बात थी। जो गांव था दिबियापुर, दिबियापुर के पास से रेलवे लाइन की पटरियां गुजरती थी और उन रेलवे लाइन की पटरियों के बीच में Shiva Tripathi की लाश पड़ी हुई थी। ससुराल वाले बता रहे थे कि इसने रात में खुद ही आकर ट्रेन के आगे कूद गई है और इसने अपनी जान दे दी है, खुदकुशी कर ली है।
Shiva Tripathi की बड़ी बहन उमा त्रिपाठी वो पहले ही आ चुकी थी, तो उनके हस्बैंड भी उनके साथ थे। अब इन लोगों ने देखा तो ये पाया कि कहीं पर और कोई भी चोट का निशान नहीं है, क्योंकि अगर ट्रेन के आगे कूदकर इसने अपनी जान दी थी तो शरीर पर कहीं से कटने या तो शरीर का कोई हिस्सा कटा होना चाहिए था, कोई निशान होना चाहिए था चोट लगने का, कटने का। लेकिन खाली एक निशान था पूरे शरीर पर और वो सर में था। सर में काफ़ी गहरा घाव था और ये घाव इतना ज़्यादा गहरा था कि उससे दिमाग का कुछ हिस्सा दिखाई दे रहा था। तो जब इन लोगों ने देखा, Shiva Tripathi की बड़ी बहन ने और उसके हस्बैंड ने, रिश्तेदार ने, तो इनको पक्का यकीन हो गया कि ये कोई खुदकुशी का मामला नहीं है, बल्कि एक कत्ल है। तो रिश्तेदार वहाँ से फिर बदहवासी में भागे कि जाएं जल्दी, इनके पिता राम सिया त्रिपाठी को बताएं, उनको लेकर आएं, क्योंकि जो ससुराल के लोग थे वो अब तक पुन-, अंतिम संस्कार की तैयारी भी करना शुरू कर चुके थे। तो उनका ये था कि जल्दी से जल्दी लाश को जला दिया जाए, क्योंकि ये होता है कि अगर लाश जल जाती है तो कोई सबूत नहीं बचेगा, कोई केस फिर ज़्यादा गहरा नहीं बनता है। तो रिश्तेदार को ये समझ में आ गया कि ये लोग सबूत मिटाना चाहते हैं, तो वो जल्दी भागे कि बुला कर लाएं। अब जब इनके पिता राम सिया त्रिपाठी, उन्होंने जब सुना तो कुछ देर तो उनको होश ही नहीं आया। वहाँ मातम का माहौल, रोना पीटना। खैर किसी तरह उन्होंने खुद को संभाला और वो यहाँ आए। जब वो अपनी बेटी के ससुराल में पहुँचे तो ना उनको अपनी बेटी मिली, ना बेटी की लाश मिली। उनको मिली तो बस खाक और अस्थियाँ, क्योंकि इनके ससुराल के जो लोग थे उन्होंने Shiva Tripathi को पहले ही आग दे दी थी, अंतिम संस्कार आनन फानन में कर दिया था। ज़्यादा कोई रस्म रिवाज भी नहीं निभाए गए थे और अंतिम संस्कार करने के लिए गांव के लोगों की मदद लेकर, जो गांव के लोकल बॉडी, ग्राम प्रधान वगैरह, इन्हीं से बातचीत करके मदद लेके मिट्टी का तेल डालकर Shiva Tripathi की लाश को जला दिया गया था। तो अब राम सिया त्रिपाठी जब उन्होंने ये देखा, वो पहले से ही इतने गम में, अब उनका गम बर्दाश्त नहीं हो, लेकिन वो क्या करें। तो जैसा इनके ससुराल वालों ने बताया कि एक खुदकुशी का मामला है तो वो कुछ कर भी नहीं सकते थे। लेकिन अब दिल में घाव गहरा, वापस लौट गए।
तो फिर इनके जो रिश्तेदार थे और इनकी जो बड़ी बहन थी, उन्होंने बताया कि ऐसी ऐसी बात थी, हमने देखा था कि सर पर गहरा घाव का निशान था। फिर धीरे धीरे जो गांव दिबियापुर, यहाँ के कुछ लोग भी गए, उन्होंने बताया कि जो इनके पति थे छेदीलाल और जो ससुर और जो बाकी Shiva Tripathi के ससुराल के लोग, इनको गांव वालों ने Shiva Tripathi की लाश ले जाते हुए रात में देखा था, क्योंकि गर्मियों के दिन थे तो गांव में लोग गर्मियों के दिनों में इधर उधर निकलते रहते हैं, किसी को पानी लगाना है या जानवर भगाना है या ऐसे भी नींद नहीं आती है तो लोग जगा करते हैं। और फिर गांव ज़्यादा बड़ा होता नहीं है तो कोई भी हलचल हुई। और दूसरी बात ये थी कि रात में लड़ाई झगड़ा भी काफ़ी हुआ था, जिससे आवाज़ें बाहर जा रही थी, तो लोगों को ये भी लगा था कि लड़ाई झगड़ा काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो रहा है। तो लोगों ने ये बताया ये बात कि वो लोग रात में Shiva Tripathi की लाश को उठाकर लेकर गए और उसको रेलवे की पटरियों पर इन लोगों ने फेंक दिया। अब जब ये बात सुनी रामसिया त्रिपाठी ने और बाकी जो इनके रिश्तेदार यहाँ पर इकट्ठा हो गए थे उन लोगों ने, तो एक बाप का कलेजा फट गया। गम पहले से ही था, बहुत ज़्यादा गम था, अब गुस्से में भी भर गया। तो खैर मारपीट तो कर नहीं सकते थे और कोई उस तरह का काम कर नहीं सकते थे। फिर ये पुलिस के पास गए, इन्होंने कंप्लेन लिखाई, पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज की, गिरफ्तार किया गया इनके पति और ससुर छेदीलाल और उनके पिता को। केस चला, कई महीने तक केस चला, लेकिन सबूत थे नहीं, तो फिर जमानत मिल गई। जो इनकी सास और ननद वो फरार हो चुकी थी वारदात के बाद ही। जब इनके सास, अ, पति और ससुर को जमानत मिल गई तो वो दोनों भी लौट कर आई, उनकी भी गिरफ्तारी हुई, लेकिन बाद में उनको भी जमानत मिल गई। फिर हमारी कहानी पहुंचती है Sumitra Singh पर। Sumitra Singh का जन्म 1968 में हुआ था। अंगद का नगला एक छोटा सा गांव, वहीं के इनके पिता रहने वाले थे बेसिकली। फर्रुखाबाद में ये जगह थी अंगद का नगला। इनके पिता का नाम था छोटे सिंह और माता का नाम था गंगा देवी। इनके पिता अहमदाबाद गुजरात में गए हुए थे क्योंकि ज़मीन ज़्यादा थी नहीं Sumitra Singh के पिता के पास, तो ज़मीन से गुजारा हो नहीं रहा था। काम की तलाश में थोड़ा पैसा कमाने के उद्देश्य से ये पहुँचे अहमदाबाद, गुजरात। वहाँ पर एक कपड़े की फैक्ट्री थी, उसमें काम करने लगे। तो पैसे कोई बहुत ज़्यादा मिलते नहीं थे, गुजारा ठीक ठाक हो नहीं पा रहा था। वहीं पर ये बच्ची भी पैदा हुई, सुमित्रा सिंह। तो फिर बच्ची का भी पालन पोषण, उसका भी अलग से खर्चा। तो इतना पैसा था नहीं कि इसको भी वहाँ रख पाए तो इन्होंने फिर बच्ची को एक रिश्तेदार के यहाँ भेज दिया। इसके मामा के यहाँ, मामा नानी के यहाँ आकर रहने लगी सुमित्रा सिंह। यहाँ इसकी एक ममेरी बहन थी, उसका नाम था फूलमाला। ज़्यादातर वक्त ये फूलमाला के साथ बिताती। फूलमाला दो चार साल पढ़ी थी स्कूल में जाकर और सुमित्रा सिंह की कोई पढ़ाई लिखाई नहीं हुई थी। तो ये उसको पढ़ाने का भी काम करती। फूलमाला जैसा वो थोड़ा बहुत जानती थी, उसी तरह से इसको लिखना जैसा होता है कि छोटे बच्चे गाँव में पढ़ने वाले ककहरा, ये सब बताया, हिंदी में थोड़ा बहुत लिखना पढ़ना, अपना नाम लिखना। धीरे धीरे ये भी बड़ी होती जा रही थी। माँ बाप साथ थे नहीं, रिश्तेदारों के घर में रह रही थी तो कुछ दिक्कतें तो थी। लेकिन फिर एक दिन एक बड़ी बुरी खबर मिलती है इस बच्ची को। उन्नीस सौ 1979 का साल था जब इसकी माँ गंगा देवी की भी बीमारी के बाद निधन हो जाता है। तो अब इसकी माँ भी नहीं रही थी, माँ के साथ भी ये ज़्यादा समय नहीं बिता पाई थी। तो कुछ महीने तक ये दिमागी तौर पर थोड़ा सा असहज रही, थोड़ा उदास रहती। एक बड़ा हादसा था ज़िंदगी का। खैर किसी तरह फिर इसने खुद को ठीक ठाक किया। ग्यारह साल की उम्र थी जब इसकी माँ की मौत हुई थी। दो साल और बीते, तेरह साल की उम्र की जब ये हुई सुमित्रा सिंह तो इसकी शादी शरीफपुरा में रहने वाले एक शख्स जगदीश सिंह से कर दी गई। अब ये जो जगदीश सिंह जगदीश सिंह के परिवार में माँ बाप और एक छोटा भाई। तो सुमित्रा का जो नया परिवार था, नया घर था, इसमें एक सास, एक ससुर, पति और एक देवर। गरीबी यहाँ भी थी, ज़्यादा पैसे यहाँ भी नहीं थे, ज़मीन वगैरह। तो शादी के कुछ ही महीने बाद इनके जो पति थे वो दिल्ली चले गए काम के सिलसिले में, वहीं रहकर काम करने लगे। सास, ससुर और देवर यही बचे थे अब घर में, लेकिन यहाँ का माहौल ठीक ठाक। ये अपने सास ससुर की सेवा करती, सास ससुर भी इससे ठीक तरह से व्यवहार करते, देवर का व्यवहार भी ठीक, कोई घर में लड़ाई झगड़ा नहीं, कोई कहा सुनी नहीं। अब संसाधन चीज़ें तो कम थी, लेकिन फिर भी ज़िंदगी आगे बढ़ती चली जा रही थी। अब पति की नामौजूदगी तो खलती सुमित्रा को, लेकिन जैसे तैसे चल रहा था मामला। शादी के तीन साल बीत गए। इसी तरह तीन साल के बाद एक बच्चा पैदा होता है Sumitra Singh को। अब जब बच्चा पैदा हुआ तो घर में हंसी खुशी का माहौल, और सुमित्रा अब इसका भी मन लगने लगा। इसके जो सास ससुर थे वो भी बच्चे के साथ खेलते, बच्चे की परवरिश में वो भी हाथ बटाते, और सुमित्रा भी अपने बच्चे को बड़े प्यार से रखती। दिन भर जो घर का काम होता और जो खेत थोड़ा बहुत खेती थी उसका जो काम होता, और बच्चे को पालन पोषण में ये लगी रहती। तो समय बीतता जा रहा था, दिन कटते जा रहे थे, कोई दिक्कत की बात थी नहीं। अब पति का भी ये मामला था कि थोड़ा सा पैसा कमा ले तो वापस लौट कर घर चले आएंगे, उसके बाद कुछ यहीं पर अपना काम धंधा कर लिया जाएगा। तो अच्छे दिनों के इंतज़ार में Sumitra Singh अपनी ज़िंदगी को बिताती जा रही थी। जब बच्चा पैदा हुआ उसके दो महीने बाद, लेकिन फिर एक अजीब चीज़ हुई, और ये ऐसी चीज़ थी जो Sumitra Singh की ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल कर रख देने वाली थी। जो अच्छे दिनों की उम्मीद वो पाले बैठी थी, वो सारी उम्मीदें धुंधली होने वाली थी। एक दिन का वक्त था कि ये अब चूंकि गांव में कुआं था तो कुएं से पानी लाना पड़ता था, घर में नल वगैरह कुछ था नहीं। स्टील की एक गागर उसको लेकर ये जाती थी पानी भरने के लिए। तो एक दिन ये स्टील की उसी गागर को लेकर और अपने बच्चे को लेकर निकली पानी भरने के लिए। कुएं पर पहुंची, पानी भरना इसने शुरू किया, बच्चे को पकड़े हुए, और जैसा कि होता है औरतें एक एक हाथ से खींचती चली जाती हैं उसको गांव का। अब रोज़ का काम होता है तो अभ्यस्त भी हो जाती हैं। तो इसने फिर पानी भरा। पानी भरने के बाद ये गागर को कमर पर रखकर और बच्चे को दूसरी तरफ पकड़कर वापस लौटने लगी। लेकिन अचानक गागर बहुत तेज आवाज़ करते हुए ज़मीन पर नीचे छन से गिर गई। अब जब गिरी तो लोगों ने देखा अचानक चौंक कर, और जब लोगों ने देखा तो उन्होंने Sumitra Singh को इस हालत में देखा कि Sumitra Singh एकदम पत्थर बन गई थी। इसकी आंखें ऊपर को चढ़ गई थी, पूरा आंखों का सफ़ेद हिस्सा दिखाई दे रहा था, काला हिस्सा जो है वो सर के ऊपर चला गया था, दांत कसे हुए थे और किटकिटा रहे थे, हाथों की मुट्ठियां भिची हुई एकदम पत्थर बन गई थी। अब जब हाथ कसे जा रहे थे तो ये अपने बच्चे को भी बहुत ज़ोर से दबाती चली जा रही थी, जिसकी वजह से बच्चा भी ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। अब जब बच्चे की, क्योंकि ये खड़ी ही थी और बच्चे को लिए हुए थी, तो जब लोगों ने ऐसा नज़ारा देखा तो लोग दौड़ पड़े, गए, बच्चे को छुड़ाया।
और इसको लिटाया। दो चार मिनट तक कोई पंखा वगैरह किया किसी गाँव की औरत ने अपने साड़ी के पल्लू से हवा की। चार पाँच मिनट ही बीते थे कि इसको होश आ गया। और होश आने के बाद सर, शरीर में कोई दर्द या तकलीफ़ कुछ भी नहीं। अब ये जब देखा इसने, लोग इसको घेरे हुए हैं तो इसको थोड़ा अजीब लगा। इसने पूछा कि क्या हुआ? तो लोगों ने बताया कि ऐसी ऐसी बात हुई थी। अब इसको कुछ याद नहीं था कि क्या हुआ। तो लोगों ने कहा कि हो सकता है ऐसा होता भी रहता है गाँव में। तो लोगों ने ज़्यादा गंभीरता से नहीं लिया। कहा चलो एक बार की बात है, हो सकता है फिर ना हो। लेकिन फिर ये चीज़ जो थी वो बार बार होने लगी। ऐसे ही दौरे Sumitra Singh को आए दिन पड़ने लगे थे। एक दिन ऐसा ही दौरा पड़ा इसको। घर में थी, कोई काम कर रही थी और जो काम ये कर रही थी उसी तरह ये जम गई पूरा। हाथ अकड़ गए, दांत किटकिटाने लगे, आँखें ऊपर चढ़ गई, लोग आए। तो इसको वैसे ही पंखा वगैरह करना शुरू किया, थोड़ा सा पानी मुँह पे लगाना। लेकिन फिर अचानक ये बोलना शुरू कर दी और इसने बताया कि ये सुमित्रा नहीं है बल्कि एक गाँव की औरत थी, उसको बताया। ये जो गाँव की औरत जिसके बारे में ये बता रही थी, उसकी नदी में डूबने की वजह से मौत हो गई थी। तो लोग अब हैरान कि ये क्या बात है। कई लोग थे तो उन्होंने कहा कि हो सकता है कि उसका भूत इसके सर पर आ गया हो या साया। तो लोगों ने कुछ बातें पूछी पूछी। ये उन बातों को बताने लगी। अब ताज्जुब की बात यह कि सारी जितनी भी बातें थी ये सच बता रही थी। तो लोगों को यकीन हो गया कि उस औरत की आत्मा इसके सर पर आई है। ऐसे ही कुछ देर तक चला, पंद्रह बीस मिनट। उसके बाद ये फिर से नॉर्मल हो गई। इस बार भी इसको कुछ नहीं याद कि क्या हुआ था। ऐसे ही एक बार फिर से जब दौरा आया तो इसने किसी दूर के आदमी के बारे में बताया। वो आदमी एक व्यापारी था जो गुजर रहा था इधर से ही और सफ़र में उसकी मौत हो गई थी। तो उसके बारे में भी बताया कई चीज़ें, लेकिन इन चीज़ों की तहकीकात नहीं हो पाई क्योंकि दूर का मामला था, अब कौन जाए पता करने। लोग वैसे भी पहले भी मान चुके थे क्योंकि गाँव में तब का वक्त भी दूसरा था और लोग इन चीज़ों को मान भी लेते थे आसानी से कि ये आत्मा वगैरह की बातें सच है। फिर जब लोगों ने बताया कि ऐसा हुआ था तो अब ये भी परेशान रहने लगी थी Sumitra Singh। तो अब ये क्या बताती कि क्या इसके साथ हो रहा है, इसको खुद नहीं पता था। अब इसका कोई जोर था नहीं किसी चीज़ पर, ये तो अचानक हो जाता था। तो ये संतोषी माता की बड़ी भक्त थी। तो फिर इसने बताया कि संतोषी माता इसके ऊपर आती हैं।
फिर एक दिन ऐसे ही चीज़ें चलती रही और जब ये बातें हो रही थी और भूत प्रेत की बातें आई तो इसको फिर झाड़ झाड़ फूक करने वालों के पास ले जाया गया, क्योंकि लगा कि भूत आता है तो ताबीज़ वगैरह बना दे तो उससे नहीं आएगा, जैसी आम धारणा होती है गाँव में। तो ओझा के पास ले गए, उसने झाड़ फूक किया, वही मिर्च वगैरह डालना, काली मिर्च आग में डालना, उसका धुआँ देना और लौंग वगैरह खिलाना, कुछ भभूत ताबीज़ वगैरह बना के देना, यही चीज़ें सब। तो उन्होंने की, ताबीज़ वगैरह बना के दिया। तो अब इनको लगा कि नहीं होगा, दोबारा ये लोग लौट कर चले आए वापस। लेकिन ताबीज़ वगैरह से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। 16 जुलाई की तारीख थी इसी 1985। शिवा सिंह की जब मौत हुई थी तो वो मई का महीना था इसी साल, ये अब जुलाई आ गई थी। तो 16 जुलाई की तारीख थी और अभी Shiva Tripathi का कोई लेना देना इस कहानी से नहीं है। तो एक रोज़ ऐसे ही इसको दौरा आया Sumitra Singh को, वैसे ही मुठिया भिज गई, आंखें ऊपर को चढ़ गई और दांत कटकटाने लगे। लोग आ गए, घेर लिया। तो जब लोग अपना कर रहे थे इसको कुछ जैसा वो पंखे से हवा करना वगैरह, तो अचानक इसने बहुत तेज़ आवाज़ में बोलना शुरू कर दिया और इसने खाली एक बात कही। इसने कहा कि आज से ठीक तीन दिन बाद मेरी मौत हो जाएगी, Sumitra Singh ने कहा। और जब गांव वालों ने सुना इस बात को तो डर गए और इसके बाद ही इसे होश भी आ गया। होश आया तो इससे पूछा गया कि तुमने क्या कहा, इसे कुछ याद नहीं था। अब गांव के लोग काफ़ी ज़्यादा डर गए थे। पहले जो भूत वगैरह की बातें होती थी और जो बातें इसने बताई थी उनमें सच्चाई भी निकली थी, तो लोगों को लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये बात भी सच निकल जाए। तो इनका जो देवर वो निकला जल्दी में घर से, दिल्ली पहुंचा, थोड़ा वक्त लगा, जाकर इनके पति से बताया, जगदीश सिंह से। जब उन्होंने ऐसी बात सुनी तो वो भी तुरंत वापस आए। वापस आए, यहाँ बात की तो अब उनको लगा था कि कोई बीमारी वगैरह होगी, कोई तबीयत, या हो सकता है ऐसी कोई बात हो जो घर के लोगों से ना बता रही हो, शायद किसी संकोचवश या किसी। तो वो आए, उन्होंने जब देखा, बातचीत करी, सब कुछ ठीक ठाक, पूरी तरह से स्वस्थ, बीमारी का कोई निशान नहीं, किसी कोई तरह किसी तरह की कमजोरी नहीं, कुछ भी नहीं। तो उनको भी लगा कि चलो खैर बहुत दिन हो गए थे घर वापस नहीं आए थे, इसी बहाने घर भी वापस आ गए।
तो सबको ऐसा लगा कि ये खाली बात है और ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन कुछ उत्सुकता तो थी, थोड़ा डर सबके मनों में कि अगर मान लो कहीं सच हो गया तो फिर क्या होगा। तो दो दिन बीत गए। दूसरे दिन की शाम को Sumitra Singh ने कहा कि अगले दिन जिस दिन की इसने भविष्यवाणी करी थी उस दिन ये कोई भी ऐसा काम नहीं करेगी जिससे इसकी जान जा सके। ये कुएँ पर पानी भरने नहीं जाएगी, खेतों में नहीं जाएगी, कुछ काटने का काम नहीं करेगी, खाना नहीं बनाएगी क्योंकि आग लगने का डर, और तमाम तरह की बातें इसने सोच ली कि कल से कल मुझे यही करना है। डर तो इसके मन में भी था और हकीकत बात तो ये थी कि डर पूरे गांव के मन में थोड़ा बहुत था कि अगर मान लो कहीं सच हो गया तो फिर क्या किया जाएगा। तो रात बीती, अगले दिन सुबह हुई। सुबह जब ये उठी तो जैसा इसने सोचा था उसी तरह से इसने करना शुरू किया। कोई भी काम ऐसा नहीं किया जिससे जान जाने का खतरा हो। धीरे धीरे सूरज ऊपर चढ़ने लगा। गांव के लोग भी अब ध्यान लगाए हुए। जब दोपहर हुई तो अचानक इसकी तबीयत बिगड़ने लगी Sumitra Singh की, और इसको बुखार आना शुरू हो गया। जब बुखार आना शुरू हो गया तो इसका पति काफ़ी घबराया। वो गया दौड़कर वैद्य को बुला कर लाया। वैद्य ने देखा, दवाई वगैरह दी, जो भी काढ़ा वगैरह दे सकते थे या जो भी रहा हो, लेकिन बुखार उतर नहीं रहा था, बुखार बढ़ता ही जा रहा था। और कुछ ही घंटे बीते कि अचानक इसकी सांसें थम गईं, नब्ज बंद हो गई। अब वैद्य ने जब चेक किया, देखा, तो अब उनकी समझ में नहीं आया कि ये क्या हो गया अचानक। अब वो हैरान परेशान, डर भी गए काफ़ी कि बुखार आने से इतनी जल्दी मौत कैसे हो सकती है, लेकिन जो होना था वो हो गया। अब घर में मातम का माहौल, सास रोने लगी। आस पड़ोस की जो औरतें थीं उन्होंने भी जैसे ही सुना वो भी आ गईं। अब उनका भी दुख उनके संभाले नहीं संभले, क्योंकि छोटा सा बच्चा एक, और ये महज इसकी सत्रह साल की उम्र थी तब जबकि ये बात है Sumitra Singh की। तो वो भी काफ़ी औरतें गांव की भावुक हो गईं कि अब बच्चे का क्या होगा। वो भी अपना मातम रोने पीटने लगी। जिसने भी सुना, एक डर फैलता चला जा रहा था पूरे गांव में। जो लोग खेतों में चले गए थे काम करने, उन्होंने भी जैसे ही सुना तो वो सब भी हक्के बक्के और डर गए कि ये क्या हुआ। अब भविष्यवाणी सच हो चुकी थी, लेकिन किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि ये कैसे सच हो गया। तो खैर अब लोग बातें करना शुरू कर दिए, वहाँ पर भीड़ लगना शुरू हो गई। आसपास के जो लोग, उन्होंने भी सुना जैसे ही, तो वो भी वहाँ पर जमा होने लगे।
तो धीरे धीरे शाम होने लगी थी और जैसा कि होता है कि शाम के बाद चिता नहीं जलाई जाती है। तो अब ये कहा गया कि रिश्तेदारों को खबर कर दो, जितने भी आसपास के लोग हैं वो आ जाएँ और अंतिम संस्कार की तैयारी शुरू कर दी गई। तो इनके पति क्या करें? मन में बड़ा दर्द और समझ में नहीं आ रहा, दिमाग काम नहीं कर रहा कि क्या किया जाए, लेकिन अब जो जैसा बताता जा रहा था तो ये उसी हिसाब से एक ये भी बड़ी बदहवासी में कर रहे थे। तो खैर, जो लोग थे गाँव के, उन्होंने भी मदद करी इन सब लकड़ियाँ लाने में और जो चीज़ें लाई जाती हैं। तो सुहागन के तौर पर मरी थी इसलिए वो भी चीज़ें सब अंतिम संस्कार की तैयारी जो रस्म रिवाज होते हैं उनको करने का, पूरा करने का काम किया जा रहा था। और घर में सब रोना पीटना पड़ा। लेकिन लगभग 45 मिनट जैसे ही बीते तो अचानक रोना पीटना एकदम से थम गया। और जो औरतें घेर कर बैठी थी इसको, उनकी जिसकी ऊपर की सांस ऊपर, जिसकी नीचे की सांस नीचे, क्योंकि Sumitra Singh ने अपनी आँखें खोल दी थी। अब उनकी समझ में नहीं आया जो औरतें उन्होंने देखा तो कुछ देर तो वो घूरती रही कि आँखों का कुछ भरम हो सकता है या कोई आँखों का धोखा। लेकिन काफ़ी देर तो वो देखती रही, जब देखा उन्होंने तो इसकी आँखें चल रही थी, ये उन लोगों को देखने भी लगी, घूर रही थी। तो अब एक बड़ी अजीब बात, वो डर गई, एकदम से डर गई तो थोड़ा सा पीछे हट गई। और जब पीछे हटी तो जो मर्द खड़े थे पुरुष, इन्होंने देखा कि क्या बात है, ये वहाँ पर पहुँचे। इन्होंने भी देखा कि ये तो जिंदा है, आँखें खुली है और ये देख रही सबको। इसके जो वैद्य थे, वैद्य आए, उन्होंने नाड़ी चेक की, नाड़ी चलने लगी थी। अब वैद्य की भी समझ में नहीं आया कि ये क्या हुआ। लगभग पैंतालीस पैंतालीस मिनट से साँसें बंद, कोई नब्ज नहीं, और अचानक फिर से चलने लगी। खैर, ये एक चमत्कार था। तो सब बताया गया कि खैर रोने पीटने की, मातम मनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैद्य ने बताया ये अभी जिंदा है। और लोग जो थे वो भी अब हैरान परेशान कि ये क्या हुआ, कैसे हुआ। तो खैर अब अच्छी बात थी कि ये फिर से जिंदा हो गई थी। तो इसके जो पति थे वो आए इसके पास बैठे, लेकिन जैसे ही जगदीश सिंह इसके पास आए ये पीछे हट गई और ये घूरने लगी। ये Sumitra Singh जब से उठकर बैठी थी ये इस तरह से घूर रही थी कि जैसे समझने की कोशिश कर रही हो कि ये आखिर कौन है और यहाँ पर क्या हो रहा है। ये हर किसी को अनजान नज़रों से देख रही थी। जो औरतें इसके आस पड़ोस की थी उनको भी उसी तरह अजनबियों की तरह घूर रही थी, सास को भी, ससुर को भी, पति को भी।
तो खैर, जो वैद्य थे उन्होंने बताया कि अभी इसको ज़्यादा परेशान मत करो, दिन बीत जाने दो, कल देखा जाएगा कि क्या है। अभी हो सकता है कि कुछ सदमा लगा हो या कुछ भी हो, तो उसकी वजह से इसको ज़्यादा बातचीत करने में उलझाओ मत, ज़्यादा कोई सवाल मत पूछो, क्योंकि गांव वालों के दिमाग में और औरतों के दिमाग में तमाम सवाल वो पूछना शुरू कर चुकी थी कि कैसा लग रहा है और क्या हुआ था, दुनिया भर की बातें। तो वैद्य ने फिर सबको रोका, कहा कि ठीक है, शाम का खाना वगैरह खिलाओ, सोने दो, कल देखा जाएगा। तो फिर गांव में सब रात भर कानाफूसी चलती रही और जो बाहर भी बातें फैलने लगी, जो लोग गांव से बाहर गए उन्होंने बाहर जाकर भी बताया। तो हर तरफ किस्से कहानियों का माहौल। अगले दिन सुबह हुई, सुबह भी ये उसी तरह रही, सबको घूरती रही, कुछ बोली नहीं। अब फिर लोग इसके पास धीरे धीरे आए तो इससे पूछना शुरू किया। फिर जब दोपहर हुई तो इसने बताया Sumitra Singh ने कि ये Sumitra Singh नहीं है बल्कि ये Shiva Tripathi है। अब जब लोगों ने सुना कि Shiva Tripathi, तो उन्होंने कहा कि हो सकता है दिमाग पे कोई असर पड़ा हो और ये कोई ऐसा इसको भ्रम वहम हो गया हो। तो कहा ठीक है, धीरे धीरे जैसे जैसे समय बीतेगा, हो सकता है शाम तक या हो सकता है कल तक, क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ था कि इसके ऊपर दौरे आते थे और बाद में एकदम ठीक हो जाती थी। तो लोगों ने सोचा कि हो सकता है कि समय बीतने के साथ ही फिर से ठीक हो जाए, लेकिन ये ठीक नहीं हुई। कई दिन बीत गए, उसके बाद भी ये Shiva Tripathi ही रही और जो इसका बच्चा था, बच्चे को भी अपने पास नहीं आने देती थी। तो लोगों को ये अजीब बात भी लगी। लोगों ने कहा कि ये तुम्हारा बच्चा है। काफ़ी समझाने का भी कई लोगों ने प्रयास किया कि ये तुम्हारे सास ससुर हैं, ये तुम्हारा देवर है, ये तुम्हारे पति हैं। लेकिन इसने किसी की भी बात नहीं मानी। ये बस यही कहती रही कि मैं Shiva Tripathi हूँ, इटावा में मेरे पिता का घर है और, अ, दिबियापुर में मेरी शादी हुई थी, मेरे दो बच्चे हैं, रिंकू और टिंकू उनके नाम हैं। तो अब लोगों ने सुना। धीरे धीरे फिर जो Sumitra Singh थी, इसके जो मायके के लोग, अंगद का नगला में रहने वाले लोग, वो लोग भी आ गए। तो क्योंकि पहले उनको रोक दिया गया था कि ऐसी कोई बात नहीं है, अ, जब बाद में ठीक ठाक समय में आना, क्योंकि ये नहीं चाहते थे कि ज़्यादा लोग यहाँ पर भीड़ इकट्ठा हो और इसको परेशानी हो। तो अब वो भी आ गए थे, उन्होंने भी बातचीत की। जो इसकी ममेरी बहन फूलमाला, जो इसको पढ़ना लिखना सिखाती थी, वो भी अपने पति के साथ आ गई थी। ये उसको भी नहीं पहचान रही थी, किसी को भी। जो मायके के जितने भी लोग थे या रिश्तेदार थे उनको भी नहीं पहचान रही थी और यहाँ जितने गांव के लोग थे इनको भी नहीं पहचान रही थी। तो अब लोगों को लगा कि कुछ वही भूत प्रेत का कुछ फिर से चक्कर है, तो फिर से ओझा के पास ले जाया गया। ओझा ने फिर से वही अपना किया, कुछ मारा पीटा भी इस बार।
लेकिन ओझा का फिर से कोई असर नहीं हुआ। ये Shiva Tripathi ही बनी रही। फिर इसने धीरे धीरे और ज़्यादा बातें बतानी शुरू की कि इसने यहाँ तक पढ़ाई करी है और इसके भाइयों के क्या नाम है, इसकी माँ का क्या नाम है, घर कहाँ पर है, किस गांव में है, ये सब कुछ बताया। लेकिन यहाँ के जो लोग थे तो उन्होंने आगे पड़ताल करने भी की भी कोशिश नहीं की कि जाकर इटावा में देखें कि ऐसी कोई जगह है, कोई घर है, कोई अपने पिता का भी नाम बता रही थी, रामसिया त्रिपाठी, और ये भी बता रही थी कि वो एक कॉलेज में पढ़ाते हैं। लेकिन किसी ने जाकर वेरीफाई करने की कोशिश नहीं की क्योंकि उनको लगता था कि ये कोई भूत प्रेत या साए का मामला है। कई लोगों को अब तक ये भी लग चुका था कि Sumitra Singh पागल हो चुकी है, तो ये भी बातें थी। खैर ये सब चलता रहा। अभी तक ये अपने पति को पति नहीं मान रही थी और अपने बच्चे को भी अपना बच्चा नहीं मान रही थी। तो घर में एक रहती तो थी, लेकिन एक अजनबी की तरह खाना वगैरह बनाने का जो काम इनकी सास कर रही थी और घर के लोग भी ज़्यादा कुछ, क्योंकि ये अजीब तरह से बात करती थी, इसका बातचीत करने का जो तरीका था वो भी बदल गया था। अब ये साड़ी भी दूसरी तरह से पहनने लगी थी और Sumitra Singh सुबह देर में सोकर उठती थी, लेकिन जब से ये Shiva Tripathi बनी थी ये सुबह के चार बजे ही उठ जाया करती थी। और जब घर के बाहर जाना होता तो सुमित्रा कुछ पहन कर नहीं जाती थी, नंगे पांव चली जाती थी, लेकिन ये घर के बाहर जाना हो तो चप्पल वगैरह पहन कर जाती थी। तो बदला बदला व्यवहार। तो अब Sumitra Singh जो थी वो पहले से ही थोड़ा चर्चाओं का विषय थी गांव में, तो अब दूसरी चर्चाएं शुरू हो गई। लेकिन फिर <clears throat> ये जो खबर थी धीरे धीरे आगे फैलना शुरू हुई। पहले गांव में रही, फिर गांव से पड़ोस के जो गांव, इनके पड़ोस में एक औरत थी जिसकी रिश्तेदारी थी इटावा में। वो जब यहाँ से गई तो इटावा में उसने फिर ये सारी बातें बताई और धीरे धीरे बातें रामसिया त्रिपाठी तक पहुँची, Shiva Tripathi के पिता। अब इन्होंने जब सुना और जितनी भी बातें थी वो सच थी, तो इनको लगा कि देखना चाहिए क्या बात है। तो इन्होंने फिर एक मुर्रा गांव था इसी सफ़ीपुरा के पास, मुर्रा में इनके एक रिश्तेदार रहते थे। रिश्तेदार को फिर उन्होंने कहा कि आप थोड़ा जाएं, देख कर आएं कि क्या बात है। तो रिश्तेदार आए, उन्होंने पूछा कि कोई एक Sumitra Singh नाम की लड़की है जो Shiva Tripathi अपने आप को बता रही है। तो लोगों ने पहुंचाया, फिर वहाँ पर ये गए, बातचीत करी। अब इनको देखकर ये बड़ी हैरानी हुई कि ये तो Sumitra Singh के जैसे ही बात भी कर रही, माफ़ करिए, Shiva के जैसे ही बात भी कर रही है और सारी बातों को सही भी बता रही है। Shiva Tripathi के जो रिश्तेदार थे इस गांव के आसपास कुछ चौबीस पच्चीस लोग, उनके भी नाम इसने सही सही बताए थे। तब उनको ये बड़ा ताज्जुब हुआ। तो फिर गए, और मिले। इनके पिता से रामसिया त्रिपाठी से बताया कि ऐसी ऐसी बात है और ये जो लड़की है Sumitra Singh, ये सारी बातें बता रही है और ये बातचीत करने में, बैठने में शब्दों का चुनाव जो है, हर तरह की बातें। अगर आंख बंद कर ली जाए तो यही लगता है कि शिवा ही बोल रही है। आवाज़ थोड़ा बदली है लेकिन सब कुछ वैसा ही लगभग लगभग। तो अब इनके जब पिता ने सुना तो अब ये थोड़ा उलझन में कि क्या करें, जाएं कि ना जाएं, क्योंकि अभी इनको भरोसा भी नहीं हुआ था पूरी तरह से कि ये बात सच है। और वहाँ जाने पर क्या बात निकल कर सामने आई, जो जख्म इतने सालों में, इतने महीनों में धीरे धीरे भरना शुरू हुए थे, फिर ना हरे हो जाएं, ताज़े हो जाएं। और वही कि क्या बातें निकल कर सामने आ जाए, तो थोड़ा ये उलझन में भी। और उसके ऊपर से फिर बारिश आ गई। बारिश निकलने के बाद 20 अक्टूबर 1985 को रामसिया त्रिपाठी पहुंचते हैं सफ़ीपुरा। सफ़ीपुरा पहुंचे तो इन्होंने फिर पता किया, उसी रिश्तेदार के साथ आए थे। वहाँ गए, लोगों से मिले। अब अचानक घर तो जा नहीं सकते थे, तो लोग इनको लेकर गए सुमित्रा के घर। एक इंसान गया सुमित्रा के पास, उसने बताया कि Shiva Tripathi के पिताजी आए हैं। तो ये बाहर निकली, इसने पहचान लिया और ये पापा पापा कह के लिपट गई, रोने लगी। अब रामसिया त्रिपाठी को समझ में नहीं आया कि क्या बात है। तो अब वो पहले थोड़ा अविश्वास में थे, तो उसी तरह से उन्होंने बर्ताव भी किया। तो इसने कहा कि मुझे पहचान क्यों नहीं रहे हो? उन्होंने कहा हाँ पहचान रहा हूँ, दिलासा देने की कोशिश की। फिर ये अपने साथ एक एल्बम लेकर आए थे, फ़ोटो एल्बम, जिसमें सबके फ़ोटो लगे हुए थे। तो इन्होंने बिठाया और कहा कि देखो इनमें से किसी को पहचानती हो? तो ये Sumitra Singh जो अब Shiva Tripathi बन चुकी थी, ये सबको लगातार पहचानती चली जा रही थी, हर किसी को इसने पहचान लिया था। और जो रिश्तेदार थे, तमाम जगह के रिश्तेदार जिनके फ़ोटो नहीं थे इस एल्बम में, उनके बारे में भी बताया इसने। तो जैसे जैसे बताती जा रही थी, रामसिया त्रिपाठी को भरोसा होता चला जा रहा था। और फिर जब एल्बम के पन्ने पलटे उन्होंने, तो अचानक उसमें Shiva Tripathi के बच्चों की फ़ोटो थी, रिंकू और टिंकू। बच्चों को इसने जैसे ही देखा, ये रोने लगी और पूछने लगी कि मेरे बच्चे कहाँ हैं। रामसिया त्रिपाठी अब क्या बताते। फिर आगे पन्ने पलटे गए तो एक लड़की का फोटो था, औरत का। जैसे उस फोटो को इसने देखा, Shiva Tripathi ने, इसने कहा कि ये रमाकांति है और इसी रमाकांति ने मेरे सर पर ईंटे से प्रहार किया था, जिसकी वजह से मेरी जान चली गई थी। अब रामसिया त्रिपाठी ने जैसे ही सुना, उन्होंने अपने आप को जो रोक रखा था वो उनका बांध टूट गया और उनके आंखों से भी आंसुओं की धारा बहने लगी।
उन्होंने मान लिया कि हाँ ये उनकी बेटी ही है Shiva Tripathi, और ये तो पहले से ही मानती थी। तो एक बड़ा भावुक माहौल बन गया, दोनों बाप बेटी रोते चले जा रहे थे। काफ़ी लंबे अरसे से राम सिया त्रिपाठी खुद को समझा रहे थे और आज वो वक्त आया कि अब ऐसी हालात, ऐसी बातें इनके सामने खड़ी थी। तो इन्होंने मान लिया कि खैर ये इनकी बेटी है। अब गांव वाले जिन्होंने देखा वो भी बहुत चक्के कि ये क्या हो रहा है, ये आए भी हैं Shiva Tripathi. पहले तो ये कह रही थी, उन्होंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था कि ऐसा कहाँ होगा, लेकिन अब सब उनकी आंखों के सामने हो रहा था। जिस Shiva Tripathi की ये बात कहती थी उसके अब पिता गांव में आ गए थे और उन्होंने मान भी लिया था कि ये उनकी बेटी है। तो गांव में अब अलग ही माहौल, चर्चाएं दूसरी तरह से होने लगी। तो फिर इनके जो परिवार के लोग थे Shiva Tripathi के, वो भी मिलने आए। सब लोगों ने आकर मुलाकात करी, सब लोगों ने बातें सुना, जाना और ये मान गए सभी लोग कि ये Shiva Tripathi की आत्मा है जो इसके अंदर आ गई है। तो फिर अब ये Shiva Tripathi तो थी नहीं, ये थी तो शरीर से Sumitra Singh, भले ही आत्मा किसी और की थी लेकिन शरीर तो Sumitra Singh का था। तो Sumitra Singh को अपनी ससुराल में ही रहना, तो ये जाना चाहती थी इनके साथ, कह रही थी कि पापा मुझे ले चलो, लेकिन लेकर तो जा नहीं सकते थे क्योंकि अब नियम कानून। तो ये चले गए किसी तरह मजबूरी में। उसके बाद फिर इसने चिट्ठी लिखना शुरू किया। ये काफ़ी परेशान रहती यहाँ पर Shiva Tripathi. इसने अपने पिता को चिट्ठी लिखी कई बार कि यहाँ पर अच्छा नहीं लगता है, याद आती है घर की, वहाँ घर आना चाहती है। तो अब ये लेकर नहीं आ सकते थे। फिर उन्होंने बातचीत करी इनके परिवार वालों से, जगदीश सिंह के परिवार वालों से, क्योंकि अब थोड़ा बहुत वैसा ही माहौल हो गया था, जान पहचान भी हो गई थी और थोड़ा संबंध भी अच्छे हो गए थे। तो इन्होंने बातचीत करी तो कहा जगदीश सिंह से कि आप ऐसा करिए कि यहाँ पर आ जाइए हमारे यहाँ इटावा में, हम आपके लिए कोई काम तलाश कर देते हैं, आप यहीं रहना, काम करना अपना, और ठीक ठाक काम भी थोड़ा चलता रहेगा जैसा होगा। तो इन्होंने कुछ काम ढूंढा, ये अपने बीवी और बच्चे को लेकर वहाँ चले गए इटावा में, वहीं काम करने लगे। लेकिन काश ज़िंदगी परियों की कहानी होती, लेकिन ज़िंदगी तो ज़िंदगी है। कुछ महीने बीते या शायद कुछ साल बीते हो, अब इसकी पक्की जानकारी नहीं है। लेकिन उसके बाद फिर इनके परिवार ने, सिया, राम सिया त्रिपाठी ने और इनका जो पूरा परिवार था, लेकिन एक बात और हुई थी इसके पहले कि जब ये वहाँ पर रहती थी तो कई बार जब राखी का मौका आया तो Shiva Tripathi ने अपने भाइयों को राखी नहीं बांधी थी। अब इसके पीछे वजह चाहे जो रही हो, इसके भाइयों ने बहुत मिन्नतें भी की, बहुत मिन्नती की, लेकिन इसने राखी नहीं बांधी, इसकी जिद थी। तो अब ये अपने आप को अगर कोई कहता सुमित्रा नाम लेकर बुलाता तो ये बोलती भी नहीं थी, ये कहती कि मुझे शिवा कहो। और शिवा या इसके जो घर का नाम था, जो इसने अपने पिता को भी पहली मुलाकात में बताया था जब उन्होंने पूछा था कि घर वाले इसे अरुणा या शिवशंकर कहा करते थे प्यार से, तो इन नामों में से कोई नाम लेकर जब कोई इसे बुलाता तभी ये बोलती थी। तो जब ये बात थी उसके बाद कुछ महीनों तक इनके जो Sumitra Singh के सास ससुर थे और जो पति इनका, उसको भी कुछ दिनों तक ये बातें अजीब लगी, इनके देवर ने बाद में बताया था। लेकिन फिर धीरे धीरे उन्होंने भी इसको होनी मानकर एडजस्ट करना शुरू कर दिया। तो धीरे धीरे उनकी भी तरफ से भी कोई परेशानी नहीं हुई Shiva Tripathi को बाद में चलकर। वो लोग ठीक ठाक लोग थे, समझदार थे, कहा कि अब इसमें क्या किया भी जा सकता है, तो जैसा हो सकता है थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। वो भी सुमित्रा कहकर नहीं बुलाते, शिवा कहकर बुलाते, और जो भी ये करना चाहती अपने तरीके से तो वो करने भी देते। तो जो जगदीश सिंह के माता पिता थे, इनका व्यवहार और इनके देवर का जगदीश सिंह का भी व्यवहार काफ़ी ठीक था Shiva Tripathi के प्रति। लेकिन जब ये रहने गए थे जगदीश सिंह इसको लेकर अपनी बीवी और बच्चे को, तो उसके कुछ ही सालों के बाद इनके और रामसिया त्रिपाठी के परिवार के बीच में दूरियां बढ़ना शुरू हो गई थी। क्योंकि पहली बात तो ये थी कि इनकी जो जात थी वो भी अलग थी, तो उसकी वजह से कुछ दिक्कत, और दूसरी बात कि अब ये दामाद माना जा रहा था और वो इनके सास ससुर थे, तो पास में रहना, उनके दिए हुए काम को करना या जो भी बातें रही हो। और ये भी बात इसमें आई कि जगदीश सिंह जो थे तो इनकी नौकरी बार बार छूट जा रही थी, लेकिन कुछ क्लियर बात नहीं है। मुद्दे की बात यह है कि कुछ बातें हुई थी जिनकी वजह से इन दोनों परिवारों के बीच फिर से दूरी बढ़ना शुरू हो गई। उसके बाद ये वापस लौट आए जगदीश सिंह Shiva Tripathi और अपने बच्चे को लेकर वापस यहीं सफीपुरा यहीं रहने लगे। तो यहाँ जैसे भी था इनका चलता रहा। लेकिन जो इनके बच्चे थे रिंकू और टिंकू, वो अभी वहीं थे Shiva Tripathi के ससुराल में ही। और उन बच्चों को पालने पोसने का जो काम कर रही थी वो वही रमाकांति कर रही थी, इनकी ननद Shiva Tripathi की, जिसने इनके सर पर ईंटा मारा था और जान ली थी। तो बच्चे उसी के संरक्षण में थे, उसी की परवरिश में थे। खैर फिर चौदह साल के बाद लगभग उन्नीस सौ अट्ठानबे में इनकी मौत हो गई, Sumitra Singh या Shiva Tripathi, और इसके दो साल बाद जगदीश की भी मौत हो गई। अब ये जब मौत हुई Sumitra Singh या Shiva Tripathi जो भी कहें, तो दूरियां इतना ज़्यादा बढ़ चुकी थी रामसिया त्रिपाठी और Shiva Tripathi के बीच में कि उनको पता भी नहीं था कि इसकी मौत हो चुकी है। एक रिसर्चर थे डॉक्टर धीमान, जब वो रिसर्च करने के लिए गए कुछ साल बाद, तब उनको पता चला रामसिया त्रिपाठी को कि Shiva Tripathi की मौत हो चुकी है। लेकिन अब इसके बारे में क्या कहा जा सकता है। जो ट्विस्ट मैंने आपको बताया था, ये एक वाकया हुआ था सन उन्नीस सौ अड़सठ में। उन्नीस सौ अड़सठ के सितंबर या अक्टूबर का महीना था, जब कुछ घंटों के लिए, क्योंकि उन्नीस सौ पचासी का ये वाकया था, उन्नीस सौ पचासी में Shiva Tripathi बनी थी और उसके बाद से लगातार ये Shiva Tripathi ही रही। लेकिन उन्नीस सौ छियासी का जो सितंबर और अक्टूबर का महीना था, इसमें कुछ घंटों के लिए फिर से Sumitra Singh बन गई थी Shiva Tripathi. ऐसा लगा कि जैसे Shiva Tripathi की पकड़ इसके शरीर पर कुछ कमज़ोर हुई हो और ये Sumitra Singh आगे आ गई हो। लेकिन ज़्यादा देर तक ये चीज़ चली नहीं, कुछ ही घंटे बाद Shiva Tripathi फिर से हावी हो गई। तो अब जो ये वाकया था, जब लोगों ने जाना, क्योंकि रिसर्च करने वाले लगातार इसमें रिसर्च कर रहे थे, तो जब ये वाकया हुआ, अब ये जब वाकया हुआ था तो एक रिसर्चर वहाँ पर मौजूद था और हो सकता है कि ऐसा वाकया बाद में भी हुआ हो, लेकिन ये एक पुख्ता, एक ठीक-ठाक रिसर्चर के द्वारा लिखी गई बात है। तो अब ये जो बात थी ये कई सवालों को जन्म दे रही थी, क्योंकि पहले तो इसे माना जा रहा था एक body transfer का केस, और body transfer के केस में जैसा कि माना जाता है कि तेज़ बुखार आता है, तेज़ बुखार आया था अब खैर 45 मिनट साँसें रुकी रही उसकी तो व्याख्या नहीं हो पाई। लेकिन पहले इसे body transfer का केस माना जा रहा था। जब ये बात आई कि कुछ घंटों के लिए ये फिर से Sumitra Singh बन गई थी, तो अब किसी की समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि body transfer में एक आत्मा प्रवेश कर जाती है, दूसरी आत्मा को निकाल कर फेंक देती है, या फिर अगर पहली आत्मा ने अपना स्थान छोड़ दिया हो तो दूसरी आत्मा उसको अपना घर बना लेती है। लेकिन ये जो मामला था तो ये साबित करता था कि दोनों आत्माएँ Shiva Tripathi और Sumitra Singh की आत्माएँ एक साथ इस शरीर में रह रही थी। अब ये कब तक रही ये तो खैर कहा नहीं जा सकता है, लेकिन अगर दोनों आत्माएँ, क्योंकि अगर मौत हो गई थी Sumitra Singh की और उसके बाद Shiva Tripathi की आत्मा ने कब्जा किया था, तो दोबारा से तो ये आत्मा आनी नहीं चाहिए थी Sumitra Singh की, लेकिन आई थी। तो ये बात जाहिर करती थी कि दोनों आत्माएँ एक साथ रह रही थी शरीर में, और ये Shiva Tripathi की जो आत्मा थी वो दबाए हुई थी Sumitra Singh की आत्मा को। ये ज़्यादा हावी थी और वो कम हावी थी। तो अगर इसको एक body transfer का भी केस नहीं माना जा सकता है तो फिर हमारे सामने एक ही रास्ता बचता है, बचता है कि इसे possession का केस माना जाए। यानी कि जब एक आत्मा किसी के शरीर पर हावी हो जाती है, या एक भूत कहें कि किसी के शरीर पर हावी हो जाता है, कोई साया कि उसमें एक आत्मा है लेकिन ये उसके शरीर पर हावी हुई, उसकी आत्मा को दबाया और उसकी आत्मा को अपना घर बना लिया। पहेली जो मैंने आपको बताया था कि ये जो कहानी है अब उस मुकाम पर आ गई थी कि ये जैसा पहेली एक फिल्म आई थी, तो पहेली में आपने देखा होगा कि वो जो भूत था वो उसकी आत्मा पर कब्जा कर लेता है और बाद में वो भूत ही रहता है। तो उसी तरह का एक वाकया ये भी था, लेकिन ये जो जब का वाकया है तो फिल्म से काफ़ी पहले का। खैर, और जो body transfer होता है, अगर पुनर्जन्म माना जाए तो पुनर्जन्म की जितनी भी घटनाएँ हैं, मैंने पहले भी आपको बताया था शायद कि अगर इनमें हम गौर करें तो पुनर्जन्म उन्हीं का होता है जो अपनी ज़िंदगी जीकर नहीं मरे होते हैं, जिनकी ज़िंदगी बाकी रह गई हो, कोई हादसा हुआ उनके साथ या कोई बीमारी ऐसी आ गई हो, तो उसकी वजह से तो उन्हीं लोगों का पुनर्जन्म होता है। और लेकिन जैसा एक शांति देवी का केस था तो उसमें पुनर्जन्म हुआ था। अगर हम ये मान लें कि वो अपनी बाकी की ज़िंदगी यहाँ पर पुनर्जन्म लेके पूरी करने आई थी, तो शांति देवी की उम्र ठीक ठाक थी और माफ़ करिए लुगदी देवी की उम्र ठीक ठाक थी और शांति देवी भी अपनी ठीक ठाक ज़िंदगी लगभग अस्सी नब्बे साल जीकर उनकी मौत हुई थी।
तो अब ये कहा नहीं जा सकता है कि पुनर्जन्म होता है या body transfer होता है, कि पुनर्जन्म, body transfer को ही हम लोग पुनर्जन्म मान लेते हैं कि एक बच्चा है माँ के पेट में और वहाँ पर body transfer हो गया, उसी को पुनर्जन्म हो गया मान लिया गया। खैर, आप लोग इस पर विचार करें जो सोचते हैं, अगर आपके जो विचार मुझे भी बताएं। कोई नई चीज़ इस कहानी के बारे में आपको पता हो तो बताने का कष्ट करें। पुनर्जन्म की कहानियाँ कई हो गई थी, लेकिन ये थोड़ा अलग कहानी थी तो मैंने सोचा सुनाया जाए। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। फिर मुलाकात होगी नए वीडियो में नई कहानी के साथ।